दोस्तों, किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि अगर किसी की एक दिन की मदद करनी है तो रुपए पैसे से कर दो, लेकिन अगर किसी की लाइफ टाइम की मदद करनी है तो उसको कुछ ऐसा सिखा दो जिससे उसका एक कमाई का साधन बन जाए। तो इस video में हम कुछ ऐसा ही सीखने वाले हैं कि कैसे हम दो से तीन हज़ार रुपये या चार हज़ार रुपये लगा के बीस हज़ार रुपये तक कमा सकते हैं महीने के, और इससे भी ज़्यादा अगर आप चाहें तो। अगर आपके पास वेब डिज़ाइनिंग की ज़ीरो नॉलेज है, फिर भी आप कैसे एक website बना सकते हैं, कैसे एक मॉडर्न website बना सकते हैं और कैसे अपने कमाई का जो साधन है उसको बिल्ड कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई क्लाइंट आता है कि मुझे एक website बनवानी है तो औसतन एक website बनाने का जो खर्चा होता है वो पंद्रह से बीस हज़ार रुपये चार्ज किया जाता है नॉर्मली, मतलब एक साधारण website बनाने का। और इसके ऊपर जो खर्चा आता है वो आता है मुश्किल से एक साल का चार से पाँच हज़ार रुपये के बीच में, या अगर आप बात करें कुछ ऐसे वेबसाइट्स पे तो दो से तीन हज़ार रुपये के बीच में भी आप एक साल के लिए एक website को बना सकते हैं। अब कैसे बनाते हैं, किन किन चीज़ों का ध्यान रखते हैं, तो कुछ साधारण स्टेप्स के अंदर बहुत ही सरल तरीके से आपको ज़ीरो नॉलेज के साथ में, अगर आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है वेब डिज़ाइनिंग के मामले में, तो इस video में आपको बताने वाला हूं कि कैसे एक ज़ीरो नॉलेज के साथ में कोई भी व्यक्ति एक website को बना सकता है और घर बैठे कमाई का साधन अपने लिए तैयार कर सकता है। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले स्टेप में हम जानने वाले हैं कि website बनाने के लिए क्या-क्या ज़रूरी चीज़ें हैं। तो देखिए, सबसे पहली जो ज़रूरी चीज़ है वो होती है आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है website का डोमेन नेम। अब कोई भी क्लाइंट आपके पास में आता है, वो कहता है कि मुझे एक website बनानी है, तो सबसे पहले जो पहली चीज़ है वो होती है डोमेन नेम। अब डोमेन नेम होता क्या है, चलिए गूगल के केस में हम देखते हैं। तो जब आप गूगल की website पे जाते हैं तो यहाँ एड्रेस बार में एक डोमेन नेम आप डालते हैं गूगल डॉट कॉम, और इसी नाम को, इसी वेब एड्रेस को हम डोमेन नेम कहते हैं। तो सबसे पहले इसको भी परचेज किया जाता है और उसके बाद जो गूगल website होस्ट है, यानी जो डेटा है इसका किसी ना किसी कंप्यूटर में तो रखा हो, तो इसको हम बहुत साधारण तरीके से एक एग्जाम्पल के रूप में समझते हैं कि आपने कोई दुकान ली है और आपको उस दुकान के अंदर का स्पेस भी चाहिए और ऊपर लगाने के लिए एक होर्डिंग भी चाहिए। तो जो होर्डिंग है जहाँ पे दुकान का नाम लिखा जाता है या जिस नाम से उस दुकान को पहचाना जाएगा उसको तो हम समझ लेते हैं डोमेन नेम, और दुकान के अंदर का जो स्पेस होता है जहाँ पे आपको अलग-अलग सामान रखना है उसको हम कह देते हैं होस्टिंग। क्योंकि केवल होर्डिंग से तो काम चलने नहीं वाला है, आपको जगह भी चाहिए सामान को रखने के लिए कि किसी website के ऊपर आप फोटो भी रखेंगे, वीडियो भी रखेंगे, कुछ इन्फॉर्मेशन भी डालेंगे। तो ये दोनों चीज़ों को आप इस तरह से समझ सकते हैं। बोर्ड है डोमेन नेम और जो स्पेस है दुकान के अंदर का या स्टोर के अंदर का वो है होस्टिंग, और उसके अंदर आप जो भी सामान रख रहे हैं वो हो गया आपका डेटा।
अब चलिए ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी कहाँ से? तो जो मैं कई सालों से इस्तेमाल कर रहा हूँ वो एक website है जिसका नाम है होस्टिंगर। यहाँ से आप डोमेन एंड होस्टिंग दोनों चीज़ें खरीद सकते हैं और ये पहला चरण पूरा करने के लिए हम यहाँ पे जाके देखेंगे कि कैसे कैसे आप कर सकते हैं। तो देखो, जब जैसे आप website के ऊपर जाओगे तो यहाँ पे आपको 149 पर मंथ में होस्टिंग सर्विस के चार्जेस दिखाई देंगे। तो आपको करना क्या है, आपको जाना है होस्टिंग पे। अब हम बात करने वाले हैं इसके एक ऐसे टूल के बारे में जिसमें आपको web designing की ज़ीरो नॉलेज हो, फिर भी आप एक website डिज़ाइन कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपको दिखाई देगा website builder. तो ये website builder क्या करता है, आपको एक ऐसे टूल प्रोवाइड करता है जिससे आप बिना web designing के भी website बना सकते हैं। और पहले से बनी हुई बहुत सारी टेम्पलेट्स होती हैं, मतलब कुछ करने की जरूरत नहीं। इस वीडियो में देखना शुरू से लेकर आखिर तक जीरो नॉलेज के बगैर भी आप कैसे एक बहुत अच्छी, बहुत मॉडर्न website बना पाएंगे। सो यहाँ पे जैसे आप जाएंगे तो नीचे आपको यहाँ पे जो प्लान है उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी मिल जाएगी कि भाई इस पे जो डोमेन है पाँच सौ निन्यानवे रुपये वैल्यू का वो फ्री मिलेगा, ईमेल फ्री मिलेगा, ई कॉमर्स के फीचर्स फ्री मिलेंगे, मार्केटिंग इंटीग्रेशन फ्री मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें मिलेंगी और web hosting भी इसमें इंक्लूडेड है। अब इसको ऐड टू कार्ट करेंगे और देखेंगे कि कैसे परचेज करते हैं। अब यहाँ पे जैसे आप आएंगे ऐड टू कार्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे अपना जो टाइम पीरियड है वो सेलेक्ट करना है। आप एक महीने के लिए करना चाह रहे हैं, आप एक साल के लिए करना चाह रहे हैं, आप दो साल के लिए करना चाह रहे हैं, या आप चार साल के लिए करना चाह रहे हैं। और जैसे जैसे आप टाइम बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे जो होस्टिंग का खर्चा है वो कम होता जाएगा। तो एक महीने का अगर आप यहाँ पे लोगे तो आपको पड़ेगा फाइव हंड्रेड एट्टी नाइन रुपीज़ का, और अगर बारह महीने के लिए आप कोई प्लान लेते हो, एक साल के लिए लेते हो, तो आपको पड़ेगा टू थर्टी नाइन रुपीज़ का। और इस प्लान के साथ में आपको लगभग पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ रुपये का जो डोमेन है ना वो भी फ्री मिलेगा। तो ये प्लान मुझे लग रहा है कि बहुत बेस्ट है। इसके बाद में अगर आपको लगता है कि भाई किसी का कोई क्लाइंट ऐसा आया बोलता नहीं मेरे को तो ती-, अ, दो साल के लिए आप बना के दे दो, मेरे को दो साल तक कोई खर्चा नहीं करना है। कोई क्लाइंट ऐसा आता है कि मेरे को तो चार साल तक कोई खर्चा नहीं करना, तो जैसे जैसे आप टाइम बढ़ाते जाएंगे आपका खर्चा कम होता जाएगा। एक बार ट्रायल लेके देख लेते हैं, अगर बारह महीने का आप प्लान लेते हो तो वो आपको केवल तैंतीस सौ रुपये में, यानी अब आप देखो सोच के कि कोई क्लाइंट आया आपके पास में, बोलता है कि भाई बीस हज़ार रुपये का बजट है मेरा और मुझको एक website बनानी है, तो आपका एक साल का जो टोटल खर्चा है वो तैंतीस सौ चौरासी रुपये का खर्चा बनेगा। यानी तीन हज़ार रुपये आपने लगाए, थोड़ी सी मेहनत की, थोड़ा सा आइडिया लगाया, थोड़ा सा डिज़ाइन किया और पंद्रह से बीस हज़ार रुपये आपने चार्ज कर लिए। तो टोटल आपके पास कितना बचा, सत्रह से अठारह हज़ार रुपये। पंद्रह हज़ार चार्ज करोगे तो दस से बारह हज़ार रुपये आपके पास बच जाएंगे। इसमें एक फ़ायदा आप और ले सकते हैं कि इस प्लान को खरीदते समय आप यहाँ पे coupon code my big guide लगा सकते हैं और जैसे इस कूपन कोड को अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे लगभग एक साल वाले प्लान में तीन सौ, साढ़े तीन सौ रुपये आपके और कम हो जाएंगे। तो तीन हज़ार रुपये में आप एक साल का प्लान ले सकते हो। इसी तरह से अगर आप ये चार साल वाला प्लान लेते हो किसी भी व्यक्ति के लिए, तो पहली चीज़ तो डोमेन आपको फ्री मिल गया। एंड यहाँ पे आप, मैं ये कूपन हटा के दिखा देता हूँ, ये प्लान आपको आठ हज़ार चार सौ का पड़ता। अब यहाँ पे आप कूपन लगा दोगे और अप्लाई कर दोगे तो ये केवल आपको सात हज़ार पाँच सौ का पड़ जाएगा। आप चार साल के लिए किसी की website बना रहे हो तो आसानी के साथ में आप तीस से पैंतीस हज़ार रुपये चार्ज कर सकते हो और आपका खर्चा कितना आया, साढ़े सात हज़ार रुपये। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, ये प्लान परचेज कर लेते हैं और फिर बताता हूँ कि कैसे ये अगले स्टेप के साथ में आप एक website को डिज़ाइन कर पाएंगे। तो अगर आप इस डोमेन और होस्टिंग को खरीदना चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप होस्टिंग और website पे जाके इसे परचेज कर सकते हैं और coupon code my big guide लगाने पर आपको मिलेगा दस परसेंट का डिस्काउंट। और अगर पुराना wordpress वाला वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में उसका लिंक दिया गया है, wordpress से website कैसे बनाते हैं वहां जाके आप देख सकते हैं। तो देखो अभी हमने यूपीआई के थ्रू इस होस्टिंग सर्विस के लिए पेमेंट कर दिया है और अभी हम देखो इसके अंदर जो डैशबोर्ड है होस्टिंगर का वहां पे आ गए हैं। अब यहाँ पे जैसे आप इस डैशबोर्ड के अंदर आएंगे तो आपको सबसे ऊपर दिखाई देगा क्लेम your free domain, यानी इस प्लान के अंदर हमारे जो फ्री डोमेन है हम उसे यहाँ से क्लेम कर सकते हैं। क्लेम करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे कोई भी एक डोमेन नेम डालना है। तो मैंने यहाँ पे एक डोमेन नेम के बारे में सोचा है जिसका नाम मैंने रखा है टेक विद्या, और यहाँ से मैं इसके लिए एक्सटेंशन सेलेक्ट कर लेता हूँ। मुझे डॉट इन पे चाहिए, डॉट शॉप पे चाहिए, डॉट ऑनलाइन या डॉट कॉम पे चाहिए, कोई भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसा भी आपने सोच रखा हो। वैसे इन सबका अलग अलग मतलब होता है। डॉट कॉम मतलब कमर्शियल है, डॉट इन्फो मतलब इन्फॉर्मेटिव है। वैसे इससे आपके website के ट्रैफिक पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, website जैसे खुलनी है वैसे खुलेगी, लेकिन सिर्फ ये बताती है कि आपकी website की कैटेगरी क्या है, ठीक है। तो यहाँ से डॉट को डॉट इन भी आप ले सकते हो और डॉट इन भी आप ले सकते हो। अब इसको हम सर्च करके देखेंगे कि क्या ये डोमेन नेम उपलब्ध है। अब देखो ये डोमेन नेम जो है टेक विद्या डॉट इन उपलब्ध है। अगर ये नहीं होगा तो ये आपको बताएगा कि भैया ये अवेलेबल नहीं है, आप कुछ और सर्च कर लो। तो यहाँ से सिंपल इसको क्लेम करना है, यानी ले लेना है फ्री में, एक रुपया भी नहीं देना। देखो इस डोमेन नेम की जो कॉस्ट है वो छः सौ निन्यानवे रुपये है, लेकिन यहाँ पे हम ज़ीरो कॉस्ट में इसको परचेज करने वाले हैं। अब तो जो प्लान मानो कि हमने तीन हज़ार रुपये का लिया था, अब वो समझो कि छः सौ निन्यानवे आप उसमें से माइनस कर दो तो वो प्लान आपको पड़ गया कितना, तेईस सौ रुपये, यानी दो हज़ार तीन सौ रुपये का। तो इसको हम क्लेम कर लेते हैं। अब देखो डोमेन नेम भी हमारे पास आ गया। अब डोमेन नेम की एक छोटी मोटी सेटिंग होती है, आप यहाँ से उस सेटिंग को कर सकते हो। आप पहले चीज़ आपको अपना कंट्री भरना है, पूरे बारीक बारीक स्टेप बता रहा हूँ, ध्यान से पूरा वीडियो देखना, बड़ा मज़ा आने वाला है। अब ये कंपनी के लिए बना रहे हो कि पर्सनल बना रहे हो, दोनों में से एक सेलेक्ट कर लो और नेक्स्ट कर दो। उसके बाद अपना पूरा जो बायोडेटा है, आपके स्टेट, रीजन, सारी चीज़ को आप यहाँ पे भर सकते हो। बहुत ज़्यादा बारीक इन्फॉर्मेशन नहीं देनी है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं नहीं मेरे को कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो यहाँ पे सार्वजनिक नहीं करनी है तो उनको मत करिए। उसके बाद रजिस्ट्रेशन को आपको यहाँ से फिनिश करना है और जो टेक विद्या है वो आपका प्रॉपर तरीके से रजिस्टर हो जाएगा, यानी डोमेन नेम जो है वो प्रॉपर रजिस्टर हो जाएगा। अब आप website बनाने के लिए आगे बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे लिखा आ गया you are almost there, इसको कर देंगे हम कंटिन्यू एंड ये इस तरह से आपका यहाँ पे आ जाएगा। और अगली साल जब आप इसे रिन्यू कराएंगे तो आपको सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे रुपये यहाँ पे देने हैं।
अब हमको website डिज़ाइन करनी है, इसके बाद अगला स्टेप आता है वेब डिज़ाइनिंग का। तो अब हम चले जाएंगे फिर से होम पेज पे। अब चलिए अपने वेब डिज़ाइनिंग वाले सेक्शन की तरफ बढ़ते हैं। आपको यहाँ पे आपकी प्रीमियम web hosting दिखाई देगी। यहाँ पे आपको जाना है सेटअप के ऑप्शन पे और यहाँ पे स्टार्ट now पे क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टार्ट now पे क्लिक करेंगे तो ये पूछेगा कि भाई जो website बना रहे हो वो किसके लिए बना रहे हो, तो मैं यहाँ पे अपने लिए बना रहा हूँ, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे आपसे फिर से पूछेगा who is creating the website, कौन बना रहा है, तो आप खुद बना रहे हो या आपने कोई डेवलपर हायर किया, तो भैया मैं खुद बना रहा हूँ। अब कुछ क्वेश्चन और आपसे पूछेगा कि भाई ये website किसके लिए है, ऑनलाइन स्टोर है, ब्लॉग है, बिजनेस है, पोर्टफोलियो है, अनदर है। तो आप यहाँ पे जो भी ऑप्शन, जिस भी तरह का आपका website का कैटेगरी हो वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो व्लॉग अगर आप बना रहे हो या बिजनेस के लिए बना रहे हो तो आप वो सेलेक्ट कर लो, अगर पोर्टफोलियो बना रहे हो तो वो आप सेलेक्ट कर लो। तो मैं यहाँ से पोर्टफोलियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब ये पूछ रहा है do you need help building your website, तो मैं इससे बोलूँगा यस प्लीज़, मैं बिगिनर हूँ और मुझे मदद चाहिए। तो यहाँ पे जैसे आप आ, मदद मांगेंगे इससे तो ये आपको दो चीज़ें यहाँ पे देगा, दो ऑप्शन आएंगे, पहला क्रिएट अ न्यू website और माइग्रेट my website. अब क्रिएट अ न्यू website क्या है, आपको बिल्कुल नई website बनानी है, और माइग्रेट का मतलब है पुरानी अगर कोई आपका ब्लॉग हो, website हो, वो यहाँ पे लेके आना है सारा डेटा, तो आप यहाँ से लेके आ सकते हो। तो यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे क्रिएट अ न्यू website को। अब जैसे हम सेलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे दो चीज़ें मिलेंगी, पहला select a platform, Hostinger builder, और यहाँ पे दूसरा मिलेगा आपको wordpress. अब wordpress किसके लिए है, जो पहले से वेब डिजाइनिंग की नॉलेज रखते हैं, मैनुअल सारी चीज़ों को बनाना जानते हैं। तो wordpress दुनिया का सबसे ज़्यादा पॉपुलर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर दुनिया भर के वेबसाइट्स बनाए जाते हैं। लेकिन होस्टिंगर यहाँ पे हमको एक चीज़ और देता है, अगर आपको नॉलेज नहीं है, जीरो नॉलेज है, wordpress के लिए बहुत सारी नॉलेज चाहिए आपको, आपको सीखना पड़ेगा प्रॉपर, लेकिन आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तो आप Hostinger बिल्डर को सेलेक्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे आपको सेलेक्ट Hostinger बिल्डर पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपसे पूछेगा भाई आपको डोमेन सेलेक्ट करना है, कौन सा करना है, तो हम यहाँ टेक विद्या को सेलेक्ट कर लेते हैं। अगर और भी कोई डोमेन होता तो वो आप सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है ना। अब इसको यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे तो हमने टेक विद्या को सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे देखो कुछ प्रोसेस चल रहा है website builder के बारे में, और वो जब पूरा हो जाएगा तो हमको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दिखाई देंगी। अब आप देखो यहाँ पे बहुत सारे टेम्पलेट दिए गए हैं, पोर्टफोलियो से रिलेटेड, फोटोग्राफी से रिलेटेड, पॉपुलर बहुत सारे टेम्पलेट हैं, ब्लैंक टेम्पलेट हैं, लैंडिंग पेज हैं, रेज्यूमे हैं, इवेंट है, बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं। आप जो भी चाहें उस टेम्पलेट को यूज़ कर सकते हैं। और सिर्फ आपको जैसे एम एस वर्ड में कुछ टेम्पलेट होते हैं ना, उनमें कुछ चेंजेस करने होते हैं। अब जैसे मैं आपको दिखाता हूँ पॉपुलर टेम्पलेट्स, अब ये पॉपुलर टेम्पलेट आ गए बहुत सारे, और कुछ एक छोटे मोटे चेंज करके आप कोई भी एक website बना सकते हो। देखो मैं जाता हूँ ई कॉमर्स के सेक्शन पे, तो ई कॉमर्स वेबसाइट्स के मुझे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। अगर कोई क्लाइंट आपके पास ऐसा आता है ई कॉमर्स website बनाना है, कोई क्लाइंट ऐसा आता है जिसकी कुछ सर्विसेज हो, उसके बारे में आप एक कोई भी टेम्पलेट सेलेक्ट कर सकते हो और उसको चेंज कर सकते हो।
यहाँ पे आ, कोई कम्युनिटी की website है वो आपको बनानी है, आप यहाँ से कोई भी टेम्पलेट सेलेक्ट करके उसको चेंज कर सकते हो। इसके साथ में अगर कोई फोटोग्राफी से रिलेटेड कोई पर्सन है वो चाह रहा है फोटोग्राफी की website बनाना, तो आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो अब मान लीजिए मुझे ये जो पहला वाला टेम्पलेट है इसको मुझे एडिट करना है, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा स्टार्ट बिल्डिंग पे और ये इस तरह से मेरे सामने जो website है वो खुल जाएगी। अब देखो now get in ready in one day, आप ये तो कह रहा है कि आप एक दिन में बना सकते हो, मैं कह रहा हूँ कि कुछ टाइम में ही, अभी हमने किया ही किया, कुछ नहीं किया, और देखो हमारे website का जो टेम्पलेट है वो रेडी है, हमें कुछ नहीं करना है। अब कुछ चीज़ें हैं है ना, जिनको आप चेंज करके ये सारी चीज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे साइट सेटअप चेकलिस्ट लिखा हुआ है और यहाँ पे सारी चीज़ें इन्होंने पॉइंट्स दे रखे हैं, पॉइंट्स को सिर्फ आपको फिल करना है। जैसे एडिट हेडलाइन टेक्स्ट, तो हेडलाइन टेक्स्ट पे जैसे क्लिक करेंगे तो ये आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, मानो टेक विद्या। तो ये हेडिंग टेक्स्ट है, इसको अगर आपको चेंज करना है तो यहाँ पे सिंपल एडिट टेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ये पूरा हेडिंग सेलेक्ट करना है। मैंने टेक विद्या नाम रखा था, ठीक है। अब ये बड़ा हो गया तो जैसे एम एस वर्ड में फॉन्ट साइज को छोटा करते हो वैसे आप कर सकते हो। ये देखो कितना छोटा कर दिया मैंने, 72 करके देखते हैं, 100 थोड़ा सा और छोटा है, और बड़ा करके देख लेते हैं, 150, 200 करके देखते हैं, 200 पे बिल्कुल फिट हो गया, ठीक है। अब जो नीचे वाला टेक्स्ट लिखा हुआ है इसको भी आप चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ विद अभिमन्यु और इस टेक्स्ट को मैं छोटा कर दूंगा, तो ये 72 पे मैं कर देता हूँ। देखो ये देखो टेक विद्या विद अभिमन्यु। अब यहाँ पे आप कुछ भी चेंज, आपको कोई इमेज लगानी है वो आप लगा सकते हो, इमेज को रिप्लेस कर सकते हो या अल्ट टेक्स्ट। कितना सिंपल है, हम कुछ नहीं कर रहे हैं। अगर ये अच्छा नहीं लग रहा आप तो इसको यहाँ से हटा भी सकते हो। अब देखो ये सिंपल बन गया। अब ये पीछे जो इमेज आ रही है इस पे जैसे एम एस वर्ड में आप बनाते हो ना किसी पेज को, बिल्कुल वैसे ही है, कोई भी यहाँ पे आपको कुछ अलग नहीं करना है, बहुत आसानी के साथ में आप कर सकते हो। इस पे आपको डबल क्लिक करना है, ये इमेज आप जैसे रिप्लेस करना चाहोगे तो यहाँ पे और बहुत सारे इमेजेस आ जाएंगे। तो ये जो सारे इमेजेस हैं यहाँ पे बिल्कुल फ्री दिए गए हैं, आपको एक भी रुपया नहीं देना है। अब मानो ये जो इमेज है इसको मुझे चेंज करना है, तो यहाँ पे या तो सिंपल आप डबल क्लिक कर दो, रिप्लेस इमेज पे चले जाओ और देखो यहाँ पे बहुत इमेज दिए गए हैं। अब जैसा इमेज ये पीएनजी दिया गया है वैसा आप कोई और भी इमेज सेलेक्ट कर सकते हो। तो डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से जाते हैं, इस डॉक्यूमेंट पे जितनी भी इमेज हमारे पास हमको मिले हैं वो इमेजेस को हम चेंज कर सकते हैं। तो माई लाइब्रेरी से मैं ये वाली इमेज मान लीजिए सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो देखो ये इमेज यहाँ पे आ गई। अब मुझे वही दूसरी इमेज सेलेक्ट करनी है तो मैं उसी को सेलेक्ट करके और यहाँ पे दोबारा से लगा सकता हूँ। अब देखो यहाँ पे आप नीचे जाओगे, फिर से चेकलिस्ट को चेक करो। आप देखो edit paragraph text, add your logo, update social media icons, check your site mobile view, optimize home page from Google और गो लाइव, ये सारे ऑप्शन दिए गए हैं। ठीक है, एक एक करके इन सभी ऑप्शंस को आप क्लियर करते जाइए। जैसे ये है, आपको ये चेंज करना है इसमें कुछ, है ना। फिर अगले ऑप्शन में इसमें आपको थोड़ा बहुत अगर चेंज कर देंगे तो वहाँ पे वो टिक लग जाएगी। ठीक है, तो मैं कुछ चेंज कर देता हूँ। ठीक है, ये मैंने चेंज कर दिया और ये टिक मेरी यहाँ पे क्लियर हो गई। इसके बाद में यहाँ पे कुछ और ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे ये चेंज बैकग्राउंड वाला। अब आपको लग रहा है कि ये जो बैकग्राउंड कलर है ये ठीक नहीं है, आपको कोई और कलर चाहिए तो यहाँ से ये बैकग्राउंड कलर को भी आप चेंज कर सकते हो। लेकिन ये ध्यान रखना है कि जब भी आप बैकग्राउंड कलर चेंज करो तो जो टेक्स्ट का कलर है वो कुछ और होना चाहिए। जैसे मैंने ये बैकग्राउंड कलर चेंज कर दिया तो मेरा टेक्स्ट दिखाई देते रहना चाहिए। ऐसा ना हो कि आपने सेम कलर का बैकग्राउंड कलर ले लिया है लेकिन वो जो टेक्स्ट है वो फिर आपको दिखाई ना दे। तो बैकग्राउंड कलर का सिलेक्शन आप अपने हिसाब से कर सकते हो। देखो यहाँ पे मैं आपको अलग-अलग जो कलर हैं बैकग्राउंड के वो मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप आ, किसी और कलर सेक्शन में भी जा सकते हो। देखो इस तरह से ये बैकग्राउंड का कलर चेंज कर सकते हो। इसके बाद में नीचे बहुत सारे जो सेक्शंस दिए गए हैं उनको भी अपने हिसाब से बदल सकते हो। यहाँ तक कि नीचे आप चले जाओगे तो ये देखो यहाँ पे एक इन्होंने कॉन्टैक्ट फॉर्म दिया है। कॉन्टैक्ट फॉर्म को जैसे आप यहाँ से एडिट करोगे, आपको किस ईमेल पे वो कॉन्टैक्ट फॉर्म के जो डिटेल है, जो मैसेज है वो चाहिए, तो यहाँ पे आप ईमेल आईडी बदल सकते हो। यहाँ पे कुछ फील्ड दिए गए हैं, इन फील्ड्स में आपको कुछ और डेटा ऐड करना है। जैसे यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे छोटा सा मैं शॉर्ट आंसर लिखवाऊंगा। अब देखिए शॉर्ट आंसर वाला आ गया यहाँ पे। अब मेरे को क्या करना है, फील्ड का जो लेबल है, ये जो ऊपर लिखा हुआ वो चेंज करना है। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ ओ टी पी, सिंपल आपको दिखाने के लिए, ठीक है। और यहाँ से इसको बस डन कर देता हूँ। अब देखो यहाँ पे ओटीपी आ गया। ओटीपी लिख के भी कोई अगर चाहे तो सबमिट कर सकता है। इस तरह से ये चेंज करना है, बस आपको डबल क्लिक करना है, आप इसे चेंज कर सकते हो। अब पूरे website का जो स्टाइल है वो आपको चेंज करना है, तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे सारे कलर दे रखे हैं। अब जहाँ जहाँ जो भी कलर यूज़ हुआ होगा आपको वो चेंज करना है। मानो ये कलर कई जगह यूज़ हुआ है और ये आपको बदलना है, तो इस कलर को चेंज कर सकते हैं आप दूसरे कलर से। मैं यहाँ पे ग्रीन कलर लगा देता हूँ, ये देखिए इस तरह का, और यहाँ से ओके करूँगा। अब देखो पूरे website पे जहाँ जहाँ वो जो पर्पल कलर था वो यूज़ हो रहा था वो बदल गया है ना। इसी तरह से आप जो भी कलर थीम चाहें वो यहाँ से बदल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ एआई टूल भी दिए गए हैं, जैसे लोगो मेकर है, एआई राइटर है, एआई हीट मैप है। अब लोगो मेकर पे आप चले जाइए, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे दिया गया, कोई भी आप लोगो यहाँ पे बना सकते हो। तो ये क्रिएट अ लोगो या जनरेट अ लोगो, तो क्रिएट अ लोगो पे चले जाते हैं, ब्रांड नेम डाल देते हैं, ठीक है, टेक विद्या, एंड यहाँ पे डाल देते हैं टेक, सेलेक्ट कर लेते हैं। किस तरह की website है, कहाँ यूज़ करेंगे, website के ऊपर करेंगे हम इसको। अब देखो यहाँ कई सारे लोगो हमको मिल गए। आप कोई भी लोगो, अब ये जैसे फ्री आप ऑनलाइन जाओगे लोगो बनवाने के लिए तो ये पेड में बनेंगे, फ्री में नहीं बनेंगे। तो आप कोई भी एक लोगो जो आपको अच्छा लगे वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ से हम ये मान लीजिए इस लोगो को ले लेते हैं और डाउनलोड कर लेते हैं। ये वाला लोगो मान लीजिए हमें चाहिए, अब ये डाउनलोड हो गया, जिप फाइल में आया है। उसके बाद में आप कहीं भी उस लोगो को अपलोड कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे आपको पेज और नेविगेशन का ऑप्शन मिलेगा। कोई एक पेज और जोड़ना है, भाई website में एक सिंगल पेज थोड़ी होता है, बहुत सारे अलग अलग पेज होते हैं, जैसे अबाउट अस का भी होता है, कॉन्टैक्ट अस का भी होता है। तो यहाँ पे ये वाला जो पेज है ये आपको यहाँ दिख रहा है, ऐड पेज पे क्लिक करोगे तो एक एम्प्टी पेज आ जाएगा, पेज का ये यूआरएल आ जाएगा। यूआरएल जैसे मैंने आपको बताया ना जो ऊपर दिखाई देता है। अब देखो ये पेज आ गया एम्प्टी। इस पेज के लिए भी आपको कोई स्टाइल चाहिए, एलिमेंट चाहिए, तो आप यहाँ पे क्लिक करके उसे जोड़ सकते हो। देखो ये जैसे मैं क्लिक करूँगा इस पे तो देखो ये आ गया यहाँ पे। अब ये पेज बन गया मेरा एक। अब जैसे ही मैं यहाँ से गो लाइव करूँगा तो ये website जो है मेरी वो लाइव चली जाएगी। जैसे मैंने इसको किया गो लाइव, ये देखिए। अब टेक विद्या डॉट इन जैसे आप खोलेंगे, व्यू your website, देखो यहाँ पे आ, इन्होंने यहाँ पे H T T P S certificate भी दे दिया है और जो website है मेरी वो लाइव चली गई है। आप बैकएंड में कभी भी इसको चाहें तो अपडेट कर सकते हैं। देखो कितनी प्रोफेशनल website हमने यहाँ पे बना दी है। तो देखिए कितनी खूबसूरत website हमने यहाँ पे बना ली है। अब ये website लाइव भी चली गई है और जो पेज हमने बनाया था एम्प्टी वाला, वो पेज भी देखो ये पेज का डिज़ाइन आ गया है। और दोबारा से अगर आप लोगों पे क्लिक करेंगे तो ये लोगो आपको आपके होम पेज पे ले जाएगा। तो एक कंप्लीट website डिज़ाइन हो गई है। अब देखिए जब website कंप्लीट हो गई है तो एक बहुत बड़ा प्रश्न और आता है नए यूजर्स की तरफ से कि सर website लाइव हो गई है, क्या लाइव होने के बाद भी हम कुछ चेंजेस कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको बिल्कुल होस्टिंगर के website पे जाना है और उसके एच पैनल पे पहुंच जाना है। जब आप एच पैनल पे पहुंचेंगे और होम पे चले जाइए या फिर आप अपने website वाले सेक्शन पे चले जाइए, यहाँ पे आपकी जो website है ना वो आपको दिखाई देने लग जाएगी। यहाँ पे आपको क्लिक करना है एडिट website पे। तो जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर से वही बिल्डर ओपन हो जाएगा जहां पे आपने अपनी website को डिजाइन किया था। ये बिल्डर आ गया। अब जैसे मानिए कि जो पेज हमने बनाया था उसका नाम हमने बदला नहीं था। अब यहाँ पे अगर आपको पेज का नाम बदलना है तो पेज एंड नेविगेशन पे आपको चले जाना है, यहाँ पे क्लिक करना है, न्यू एम्प्टी पेज पे क्लिक करना है और जैसे सेटिंग्स पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको रीनेम का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे नाम बदल देना है। तो मैं डाल देता हूँ अबाउट अस, ठीक है, अबाउट अस मैंने डाला और सेव किया तो आप देखो यहाँ पे अबाउट अस आ जाएगा। और जैसे ही मैं इसको अपडेट website करूंगा तो जो मेरी लाइव website है उसके ऊपर ये पेज का जो नाम है वो बदल जाएगा। देखिए website चेंज are published, और फिर से अगर मैं अपनी website को देखूंगा तो देखो ये पुराने वाले पे मुझे क्या दिख रहा था, न्यू एम्प्टी पेज, और नए वाले पे क्या दिख रहा है, अबाउट अस, ठीक है। इसी तरह से अगर आपको किसी पेज के ऊपर, जैसे ये है आपका मेन, जो मेन पेज है वो ये है आपका, इस पे भी कुछ चेंजेस करने हैं तब भी आप बड़े आसानी के साथ में कर सकते हो। तो आज के इस video में हमने सीखा कि एक website कैसे बनाते हैं, उसको पब्लिश कैसे करते हैं, डोमेन एंड होस्टिंग कैसे परचेज करते हैं। आशा है ये वीडियो आपके ज़रूर काम आएगा।